अब हम बात करते हैं एक और इम्पॉर्टेंट फंक्शन जिसका नाम है INDIRECT. देखिए INDIRECT function जो है बहुत यूज़फुल है जब हम किसी नेम को ऐसे रेंज में कन्वर्ट करना चाहते हैं और रेंज को नेम में कन्वर्ट करना चाहते हैं। फॉर एग्जाम्पल के लिए अगर हम एक डिपेंडेंट ड्रॉप डाउन लिस्ट बनाना चाहते हैं, जैसे हमने जो हमने लास्ट के कुछ चैप्टर्स में देखा था, तो डिपेंडेंट ड्रॉप डाउन लिस्ट हम कैसे बना सकते हैं? तो उस केस में ठीक है, तो आपको याद होगा ये एक एग्जाम्पल लास्ट टाइम हमने किया था कि किस तरीके से हमने ड्रॉप डाउन डिपेंडेंट लिस्ट बनाई थी। तो हम चाहते हैं कि यहाँ पर हम फ्रूट्स या वेजिटेबल सेलेक्ट कर पाएँ, तो यहाँ पर हम एक मैनुअल डेटा वैलिडेशन लगाएंगे और यहाँ पर जाएंगे लिस्ट वैलिडेशन और सोर्स मेरा ये है, तो यहाँ पर इजीली मैं फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स सेलेक्ट कर पाऊँगा। ओके, लेकिन यहाँ पर जो रेंज है वो मुझे ये लिस्ट चाहिए। नहीं, अगर मैं इनके नेम रेंज बना दूँ, मैं यहाँ पर जा कर के मैंने इनकी नेम रेंज बना दी है, तो अब अगर मैं यहाँ पर लिखता हूँ फ्रूट्स, देखिए ध्यान से, फ्रूट्स और सेलेक्ट करूँगा तो फ्रूट्स आ जाएगा, और अगर मैं लिखूँगा वेजिटेबल्स तो ये वेजिटेबल्स आ जाएगा। पर अब प्रॉब्लम ये है, ये तब आना चाहिए जब ये वैल्यू क्या है उसके पर डिपेंड करता है। तो अगर मैं इस तरह से कर दूं तो देखिए यहाँ पर वेजिटेबल्स हो गया, लेकिन वो अब नेम रेंज नहीं आई। ठीक है, तो यहाँ पर वो टेक्स्ट आ रहा है ना कि वो वेजिटेबल्स। लेकिन अगर मैं इक्वल टू वेजिटेबल्स लिखूं तो ये अब नेम रेंज आ रही है। तो, तो यानी कि अब मैं चाहता हूं कि ये जो वेजिटेबल है, ये जो वेजिटेबल है वो ऐसे शो करे जैसे वो नेम रेंज है ना कि टेक्स्ट। तो इस की के लिए हम यूज़ करेंगे INDIRECT function. तो INDIRECT function जो कोई सिलेक्शन है, सिलेक्शन को नेम रेंज में जो INDIRECT function है वो किसी रेंज को यानी कि उस रेंज को कन्वर्ट कर देता है किसी टेक्स्ट में और टेक्स्ट को कन्वर्ट कर सकता है रेंज में। तो यहाँ पर वेजिटेबल्स जो है एक टेक्स्ट है और इसे हमें रेंज में कन्वर्ट करना है, क्योंकि जैसे हम वेजिटेबल लिखते हैं तो देखिए ब्लू कलर का एक हाईलाइट होता है और ये रेंज जाती है। इसी तरीके से अगर मैं A1 लिखता हूँ तो ये भी एक ब्लू कलर का जो है हाईलाइट होता है और फिर सिलेक्शन जाता है।
तो इस केस के लिए हम यूज़ कर रहे हैं INDIRECT, और INDIRECT के अंदर जो टेक्स्ट है वो हम डालते हैं ये वेजिटेबल्स। ओके, तो अब जो INDIRECT function के अंदर हमने क्या दिया है, एक टेक्स्ट, तो उस टेक्स्ट को वो कन्वर्ट कर देगा ऐसे रेंज। एंटर करते हैं, देखिए ऑटोमेटिक ये ब्रिंजल की तरह शो कर रहा है। अब अगर मैं इसको फ्रूट्स कर दूं, देखिए अब ये सारे फ्रूट्स हो गए, वेजिटेबल्स, फ्रूट्स, वेजिटेबल्स। तो अब अगर इसी फॉर्मूले का यूज़ करते हुए अगर मैं यहाँ पर एक ड्रॉप डाउन लिस्ट क्रिएट कर लूँ डेटा वैलिडेशन में जा कर के और ओके कर दूँ, तो यहाँ पर भी एक ड्रॉप डाउन लिस्ट बन जाएगी, लेकिन ये डिपेंडेंट है इसकी। अगर मैं यहाँ फ्रूट्स कर दूँ तो ये लिस्ट ऑटोमेटिकली कन्वर्ट हो जाएगी उसके बेस पर।